अभी फेस्टिवल का सीजन चल रहा है और महमानों का आना जाना तो बिल्कुल लगा हुआ रहेगा बट हाँ मिठाईयों से काम तो चलने वाला नहीं हो उन्हें कुछ नमकीन भी खिलाना पड़ेगा तो मैंने सुचा क्यों ना आपके साथ आलू बॉंडे की रिस्पी सेहर के जाए चाय के साथ इसे परोसना एक डूलो को तो जरूर वो बताएंगे बिलकुल सिंपल तरीके से बताऊंगी और अगर आप बिगनर हो फर्स टाम बना रहे हो तब भी बिलकुल पॉफिक बनेगी और साथ में खटे में थे इमली की चटनी बताऊंगी धनी पूदीनी के चटनी तो आपनी काफे बार ट्राय की होगी इस बार इमली के चटनी के स साथ सेर्वी करिएगा सो सबसे पहले आलू बॉंडी के लिए हम स्टॉफिंग तयार कर लेते हैं सो मैंने यहां पर एक कढ़ाई लिया है और जब कढ़ाई अच्छे से गर्म होजे तो इसमें आड़ करेंगे तेल सो मैं यहां पर मस्टर्ड वाल लिया है दो टेवल स्पून आप यह मस्टर्ड वाल का यूज़ करना काफी अच्छा से टेश्ट आएगा जब तील हलका से गर्म होजे तो आड़ करेंगे आधा टीस्पून जीरा और साथ मी आट करेंगे आधा टीस्पून कुरियांडर सेट्स काफे अच्छा से टेश्ट आता है तो आपके पास है ग्रीन कैप्सिकम एड़ कर रही हूं आप अपने हिसाब से सब्जियों को एड़ कर सकते हूं कम या फिर ज्यादा सु सारी चीजों को आप रॉक्स आरा हमनेट के लिए भून लेंगे बड़ जो कैप्सिकम और घाज़ है उसका कलर बिल्कुल भी नहीं चेंज करना है सो नेक्षट अब मैं यहाँ पर एक टेसपूण ॉटाप दॉट राक कर रहे हूं और सातमी स्पैस मेंसे के लिए एक हर्य मर्च आड कर रही हूं जैसे कि मैंने बारे कट कर लिया है जो मैंने मिर्च आड किया वो थोड़ा ज्यादा स्बैसी था इसलिए मैंने एक रही अट किया है एंड नेक्ष्ट मैं यहां पर 15-20 कड़े लिप सैट कर रही हूं सो सारी चीज़ों को एक और अच्छे से मिक्स कर लेंगे एंड नेक्ष्ट मैंने यहां पर 10-12 उबला हुआ आलू लिया है और आलू को बिल्कुल थंडा करके यूज़ करना है अगर गर्म आलू का बॉंडा बनेगा तो फटने का डर काफी ज़्यादा रहता है और साथ में जो स्टफिंग बनकर तयार होगा वो काफी ज़्यादा ग करेंगा कोई ज़रूरत नहीं कि बिल्कुल बारीक रहना चाहिए फरहा लगया तो काफ़ी ज्यादा अच्छा लगता है सो आलू को भी मसाली के साथ में बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लेंगे दीख सकते हैं कर एक सबसे पहले में यहाँ पर एक टीस्पून साल्ट रही हूं आप नमक अपने हिसाब से कम्या फिर जाधा कर सकते हो एंड निच्ट मैं यहाँ पर वण बाइफ टीस्पून हल्डी का पॉड़र रही हूं और सातमी एक टीस्पून भूना हुआ गोल की और जीरा का पॉड़र रही हों आप दोनों में नॉर्मल बाला यूज़ कर रहे हैं तो आप एक टीस्पून यूज़ करना और साथ में वान बाई फोर टीस्पून गरम मसाला आड़ कर रही हूं तो सारे चीज़ों को बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लेंगे सो फाइली देख सकते हूं कितना ज्यादा चट पटा लग रहा है ऐसे ऐसे खाने का मन कर रहा है तो अब मैं फ्लेम को कर दे रही हूं और बारी कटा हूँ धनिया पत्ता स्प्रिंकल कर रही हूं तो इसे भी कर लेंगे एच्छे से मिक्स एंड लास्ट आट कर रही हूं आध के साथ आलू को चोड़ी और साथ में स्टीटर स्टैल आलू सबजी की रेस्पी से अरकी है सो इंड़ स्क्रीन में वीडियो लगा दूंगी आप उसे इस वेस्टिवल ज़रूर से चेक करना तो चलिए आलू को हम बल्कुल ठंडा करकी यूज़ करेंगे तब तक हम इमली क स्क्रीन में जरूर से लिखना एंड इसमें कौन-कौन से सेट्स होते हैं स्क्रीन पर मैं आपको मिंसन कर दूंगी आप देख लेना और नेक्स्ट आइड कर यूज़ काफी अच्छा से टेस्ट आता सो आप जरूर से आड़ करना सु सारी चीज़े बिल्कुल अच्छे से इस टेस पर मैं आधा कप इमली का प्यूरी आड़ कर रही हूं और साथ में वन बाई फूर्थ कप पानी आड़ कर रही हूं सु सारी चीज़ों के अप्रॉक्स एक से आधा मिनिट के लिए फका लेंगे जब अच्छे से उबलने लगे तो इस टेस पर आड़ करेंगे आध चटनी की कंसिस्टेंसी को मैनेज करने के लिए मैहा पर एक तेस्पून कॉन ले रही हूं जिसे की वन बाई फूर्थ कप पानी में मिक्स करके अच्छे से आड़ कर रही हूं सो बापस इमली की चटनी को दो मिनिट के लिए कंटिन्यू चलाते हुए पकाएंगे सो फाइनली बिल्कुल तयार है खटा मिठा नम कीन इमली का चटनी मेरी मम्मी आलू बॉंडी के साथ यह वाल ही चटनी बनाते हैं सो मैंने सूच है क्यों आपके साथ सेर कर दो मुझे तो काफे पसंद हैं सो आपको कैसा लागा कमेंट सिक्सन में जरूर से लिखना तो शल साथ में वन बाई फोट कप चावल का आटा यूज कर रही हूं सो चावल के आटे से जो बॉंडा है उसका उपरी लियर काफे जादा क्रिस्पी रहेगा आप इसे जरूर से आट करना या फिर आप चाहूत यहां पर कॉन फ्यूर का यूज कर सकते हूं या फिर बारिक पीस फिर रही हो आजिवान से हमारा digestive सीस्टम काफी अच्छा रहता है आप इसे आट कर सकते हो और साथ में एक टिस्पून सार्ट में रहा हूँ और फोर टिस्पून हल्डिक हाप बॉडर और साथ में एक टिस्पून कास्मेरी लाल मेना कर रही हूं सो ski्सों को बिल्कु सारी गुठलियां हो जाएगी एंड उसे तोड़ने में बहुत ज्यादा प्रॉग्लम होगा तो पॉफिक्ट भीसन का घूल बनानी के लिए मुझे एक कप पानी लगा है एंड इसके कंस्टेंसिया देख सकते हो बिल्कुल पॉफिक्ट है इससे ना तो ज्यादा थीक रखना है अब 5-7 नट के लिए रिष्ट पर छोड़ देंगे गोल को क्योंकि जो सूजी वो हलका फलका भी फूलेगा तो जब तकी रिष्ट करता है चलिए जो आलू बांडा उसके लिए आलू तयार कर लेते हैं तो आलू काफी अच्छे से ठंडा हो चुका है तो इसका हम बॉल बना लेंगे तो आप अपने हिसाब से छोटा या फिर बड़ा बॉल बना सकते हैं मैंने थोड़ा नीमू से बड़ा रखा है क्योंकि जो आलू बांडा होता है उसका साइज थोड़ा बड़ा होता है और बिलकुल गोल कहने की कोई ज़रूरत नहीं है थोड़ा अंसे भी अचलिए वालू का बॉल आट करेंगे और इसे तल लेते हैं तो मैंने पहले से तेल को गर्म कर लिया है बिलकुल अच्छे से गर्म करना है और फ्लेम को लूटू मेडियम कर दिया है तो हाथों से बॉंड़ी को तेल में डालेंगे चमच और स्पून तो बस दिखावा हो हाथों से डालो बिलकुल अच्छा से पील आएगा आपको कि आप आलू बॉंड़ा बना रहे हो तो एक वर में जितना आता है दू तीन आप डाल सकते हूं बॉंड़ी को लूटू मेडियम पर दला है हाई फ्लेम बिलकुल नहीं रखना है तो जब आधम निट के आसपा साइट से हम तेल को बॉंड़ी के ऊपर डालेंगे ताकि जो ऊपर कर लेयर हो भी क्रिस्पी हो जाए तो एक नट के आसपर सूच चुका है मैं सारे बॉंड़ी को पलट दी रही हूं देख सकते हूं काफी अच्छा सा कलर आया है और बिलकुल भी चिपका नहीं है कडाई म और बिलकुल भी फटा नहीं है तो अलट पलट के हम बॉंड़ी को तील में तल लेंगे एप्रॉक्स आपको चार से साथे चार मेंट का टायम लग जाए अगो लुटू मेडियम फ्रेम पर लाश्ट दीख सकते हूं काफी अच्छी से तल कर तयार हो गया है तो इस इस पर म हैं तेल से बहार निकाल ली रही हैं और फानलिस का लुक देख सकते हैं कितना ज्यादा टेश्टी लग रहा है आप इसे चटनी के साथ इंज्वाए करो बिलकुल मजाया जाएगा सो सेम प्रोसेस से दूसरे बैच को भी तल लेंगे तो सारे यहां पर साथ बॉंड़ा बन दिवाली में जरूर से ट्राय करना तो मैं आपको एक तूर का दिखाती हूं और इसका फीलिंग देख साकते हैं काफे ज्यादा टेश्टी है सो आप कब बना रहे हैं मुझे कमेंट सेसिन में जरूर से लिखना और आपकी रेस्पी कैसी बनी वो भी लिखना और रेस्पी आपके पास पहुंचेगी सो मिलते हूं अगली रेस्पी के साथ अपते के लिए बाएं टेक केर